मैं सब सबूई खान है जानिमानी वकील है उनका स्वागत है और साथी साथ शोशल अक्टिविस्ट भी हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या ये बिल भारत के सविधान के विरोध में है मैं से ये पूछती हूँ क्या समविधान में अंडर प्रिविलिज्ज लोगों के लिए प्रोविजिन्स लाने का प्रावधान नहीं है पहली चीज दूसरा आप बोल रहे हैं कि धर्म के नाम पे ये किसी को स्पेशल राइट्स नहीं दिये जाने चाहिए तो 1947 में धर्म के आ अगरिक बनने के लिए उसी नागरिकता कानून में दूसरे प्रावधान है अगर आप मुसलिम हैं और आप एक सिटिजन बनना चाहते हैं आप सिटिजन नहीं हैं तो उसी सिटिजन्शिप पैक्ट में दूसरे प्राविजिन के अधनान सामी को भी सिटिजन्शिप मिली है तो आप ये बोलों चीज़े कंपेर क्यों करे हैं अमीज जी पूरी कॉंस्पिरिसी बहुत सिंपल वर्ड्स में अभी एक्सपोस कर देती हूं कुछ लोगों को NRC की एक्ससाइज बहुत बुरी लग रही है उन लोगों को करोडो घुसपैटी ये बरदाश्ट है चाए वो इंपोस्टर हो चाए वो इंटरनाशनल जासूस हो चाए वो आतंकवादी हो सिर्फ इसलिए बरदाश्ट है क्योंकि उसमें बहुत सारे मुसल्मान भी है और उन्हीं सेम लोगों को सिटिजनशिप अमेंडमेंट में बिल इसलिए बरदाश्ट नहीं है कि जैसे भी रह्मानी साब ने का कि बहुत चंद है चाए चंद हिंदू जो कि जिनका human rights violation हुआ ह भी धर्म भी नहीं ला रही human rights violation के base पे अगर हम उनको ला रहे हैं वो उन लोगों के इसलिए बरदाश्ट नहीं है क्योंकि वो हिंदू है मतलब इस देश ते मुसल्मान कोई बहार ना चला जाए चाहे वो कितना ही गलप क्यों ना हो और इस देश में हिंदू कोई आना जा इस दोट जस्ट वोट बैंक पॉलिटिक्स यह सिर्फ वोट बैंक पॉलिटिक्स नहीं है यह इसलामिक स्टेट बनाने की वहाँ भान सिकता है और यह सारी एक्सपोज हो रहे हैं पूरे देश के सामने कि मुसल्मान भर लो चाहे आतकवादी क्यों ना हो और हिंदू एक भ पेस पे आपकी मान सिकता है वो बट्रार आपके दिमाग में धर्न के वेस पे जो के एक्सपोज हो रहा है परदाखाश हो रहा है ना इस देखिये ट्रिपल तलाक 370 राम मंदिर एनर्सी सिटिजिशिशिप अमेंडमेंट बिल और फाइनल प्रहार होगा यूनिफॉर्म सि साइकिलर होगा तब इनके लोगों के पेट में यह दर्द हो रहा है कि धर्म की जो राजनीती होती इस देश में वो खतम हो जाएगी